दोस्तों, आज मैं शेयर करूंगी long aur Kapoor के बहुत ही चमत्कारी उपाय, जिनको करके आप जीवन में आर्थिक तंगी को दूर कर सकते हैं, घर को धन धान्य से भर सकते हैं, आप हर परेशानी को दूर कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। भोलेनाथ की कृपा आप सभी बनी रहे, यही मेरी भोलेनाथ से प्रार्थना है। दोस्तों, अगर पहली बार चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, long के साथ Kapoor जलाना बेहद शुभ माना जाता है। उन दोनों का एक साथ जलाने से घर में ना केवल सुख शांति आती है बल्कि कई नकारात्मक ऊर्जा भाग जाती हैं। मैं आपको बता दूं कि long aur Kapoor को एक साथ जलाने से कई अन्य फ़ायदे भी हैं जिनके बारे में पता करना बहुत ही ज़रूरी है, वही सब मैं आपसे शेयर करूंगी। Long aur Kapoor के उपाय सुख शांति से लेकर धन प्राप्ति में भी मदद करते हैं। घर में मौजूद कुछ चीज़ों का ज्योतिष और वास्तु के उपाय में भी इस्तेमाल किया जाता है। इन उपाय को करने से आप धन और कार्य क्षेत्र से संबंधित परेशानियों से मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं और घर की सुख शांति बनी रहती है। तो आइए मैं बताती हूँ long aur Kapoor के बहुत ही चमत्कारी उपाय। घर में सुख शांति के लिए दोस्तों, आपको घर में कलेश को लेकर परेशान है तो ऐसे में आपको घी में Kapoor को भिगोकर उसके साथ long जला लेनी है। अब इसे पूरे घर में घुमा लेना है, इससे घर में सुख शांति बनी रहेगी। परेशानियों से अगर छुटकारा पाना चाहते हैं आप तो आपको ये उपाय करना चाहिए। अगर आप किसी परेशानी से घिरे हैं तो ऐसे में आपको मंगलवार को हनुमान मंदिर में जाकर पांच long aur Kapoor जलाकर पूजा करनी चाहिए। इससे आपको बहुत जल्दी परेशानियों से छुटकारा मिल सकता है। रोगों से मुक्ति के लिए ऐसा माना जाता है कि घर में long के साथ Kapoor जलाने से परिवार के सदस्य रोग मुक्त रहते हैं, साथ ही घर में रोगों के पनपने की आशंका भी कम होती है। नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए रोजाना घर में Kapoor के साथ long jalane se नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है। इससे घर के सदस्यों के बीच आपसी प्रेम बना रहता है। एक कटोरे में पांच long Kapoor और इलायची लेकर प्रज्वलित करें और उसे पूजा स्थान सहित पूरे घर में दिखाएं। माना जाता है कि इससे घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है और सकारात्मक का संचार होता है। इससे आपके घर में सुख शांति बनी रहती है। साथ ही इससे वायु में मौजूद विषाणु भी नष्ट होते हैं, जिससे लोगों रोगों से पनपने की आशंका कम हो जाती है। यह कार्य सप्ताह में कम से कम दो बार जरूर करें। दोस्तों, अचानक धन प्राप्ति के लिए आपने ये उपाय करना है। रात के समय सोने से पहले एक चांदी की कटोरी में long aur Kapoor को जलाएं। रोजाना ये उपाय करने से घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी।
दुश्मनों से छुटकारा पाने के लिए आपने ये उपाय करना है। अगर आप दुश्मनों से परेशान हैं तो मंगलवार को बजरंग बाण का पाठ करें। इसके बाद पांच लौंग और Kapoor के साथ जलाकर हनुमान जी का पूजन करना चाहिए। इसके बाद जो राख बचे उससे अपने माथे पर तिलक करें। माना जाता है कि इस उपाय को करने से जल्दी दुश्मनों से छुटकारा मिल जाता है। अमावस्या पूर्णिमा की रात ग्यारह या इक्कीस long Kapoor के साथ जलाएं। इसके बाद देवी लक्ष्मी का ध्यान करें। ऐसा करने से रुका हुआ धन प्राप्त होता है। शनिवार या रविवार के दिन पांच लौंग, तीन बड़ी इलायची को Kapoor के साथ जलाएं। उस अग्नि को पूरे घर में दिखाएं। इससे घर की नेगेटिविटी खत्म होती है और पॉजिटिविटी आती है। दोस्तों, मंगलवार को हनुमान जी के सामने एक लौंग का जोड़ा डालकर सरसों के तेल का दीपक जलाएं और हनुमान चालीसा का पाठ करें। जल्दी मेहनत का फल आपको मिलेगा। भगवान के सामने Kapoor जलाने से क्या होता है वह मैं आपको बताऊंगी। यदि घर में Kapoor जलाते हैं तो आपको पितृदोष खत्म हो जाता है। घर में रोजाना तीन बार सुबह शाम और रात के वक्त भी भिगोया हुआ Kapoor जलाने से पितृदोष में शांति मिलती है। यह कहा जाता है कि गाय के उपलों पर Kapoor जलाकर घर में दिखाने से घर में पूरी शक्तियों का आगमन नहीं होता है, बुरी नज़र से भी बचाव होता है। शनिवार को Kapoor जलाने से क्या होता है वह मैं आपको बताने वाली हूँ। Kapoor को हर रोज़ देवी देवता को जलाने से अक्षय पुण्य की प्राप्ति होती है। सुबह और शाम के समय पूजा के दौरान Kapoor जलाने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है और घर का वातावरण भी बना रहता है। इससे घर के सभी सदस्यों को रोग से मुक्ति मिलती है, आरोग्य की प्राप्ति होती है। घर में Kapoor और long jalane se kya hota hai ये भी मैं बताने वाली हूँ। Kapoor के तेल को होठों पर अधिक लगाने से होठ बेहद ड्राई हो सकते हैं। Kapoor का इस्तेमाल त्वचा की सूजन को दूर करने के लिए भी किया जाता है, लेकिन यह होठ को तेजी से सुखा भी सकते हैं। लौंग के ये उपाय फ़ायदेमंद हैं। घर में आर्थिक तंगी दूर करने के लिए भी ज्योतिष में लौंग का टोटका बताया गया है। इसके लिए माँ लक्ष्मी को गुलाब के फूल तथा दो लौंग भेंट करें। उसी समय एक लाल रंग के कपड़े में पांच लौंग और पांच कौड़ियाँ बांधकर अपने घर या ऑफिस व्यापार स्थल की तिजोरी में रख दें। तंत्र ज्योतिष के इस उपाय को करने से माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। दोस्तों, जब भी आप किसी कार्य के लिए घर से बाहर निकले तो ईश्वर का ध्यान करते हुए मुंह में दो लौंग रख लें। इसे कार्यस्थल पर पहुंचने तक मुंह में ही रखें। निर्धारित कार्यस्थल पर पहुंचकर उस लौंग को फेंक दें। ऐसा करने से आपका कार्य अवश्य सिद्ध होगा। शास्त्रों में अलग अलग उद्देश्यों के लिए अलग अलग उपाय बताए गए हैं। उनका प्रयोग आप किसी विद्वान पंडित की सलाह से कर सकते हैं। आपका हर बिगड़ा काम बनेगा अगर आप ऐसा करते हैं। यदि हजारों प्रयासों के बाद भी आपके काम बिगड़ रहे हैं, आपको अब बार बार सफलता मिल रही नहीं मिल रही है, असफलता मिल रही है, तो मंगलवार को लौंग का यह उपाय करें। इस उपाय से मंगलवार के दिन हनुमान जी की प्रतिमा के आगे चमेली का तेल का दिया जलाएं। उस दिए का जलाने से पहले दो लौंग डाल दें, फिर वहीं पर घर बैठकर वहीं पर बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करें।
दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.